हेलो फ्रेंड्स, देश की national carrier airlines company Air India को लेकर एक इंपॉर्टेंट अपडेट सामने आ रही है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि भारत सरकार Air India को प्राइवेट करने की कोशिशें पिछले दो साल से कर रही है, लेकिन अभी तक Air India को खरीदने के लिए कोई भी काबिल खरीदार नहीं मिल पाया था। लेकिन अब आपको बता दें कि Air India को लेकर कुछ अच्छी अपडेट सामने आ रही है, जिसमें भारत सरकार को उम्मीद है कि 15 सितंबर तक Air India को यहाँ पर फाइनेंशियल बिड मिल जाएगा। यानी कि जितने भी लोगों को Air India के बोली के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, यानी कि ऐसे लोग जिन्होंने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट सबमिट किया था, अब उनको यहाँ पर फाइनेंशियल बिड के लिए इनवाइट किया जा चुका है और ये जो फाइनेंशियल बिड है वो 15 सितंबर तक सबमिट कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि जिस भी पार्टी का सबसे अच्छा फाइनेंशियल बिड होगा, फाइनली Air India उसको यहाँ पर बेच दी जाएगी। साथ ही साथ हम आपको ये भी बता दें कि इतना भी आसान नहीं रहने वाला है। Air India एक काफ़ी बड़ी कंपनी है और इसका मूल्यांकन और इसकी वैल्यू किस तरीके से लगेगी, कैसे यहाँ पर बायर का डिसीजन लिया जाएगा, इसमें यहाँ पर तमाम तरह की मुश्किलें सामने आने वाली है। लेकिन अभी देखना ही रहता है कि 15 सितंबर के बाद जो यहाँ पर बायर्स हैं, जितने भी जो बिडिंग सबमिट करने वाले हैं, उनके कौन-कौन से नाम हैं, क्योंकि अभी तक Air India ने इस नाम को कॉन्फिडेंशियल रखा हुआ है और कितनी पार्टियों ने Air India में अपना एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट सबमिट किया है, कितने लोगों को शॉर्टलिस्ट किया गया है, इसकी कोई भी जानकारी अभी तक मीडिया में नहीं है। और उम्मीद है कि 15 सितंबर के बाद इन नामों के ऊपर चर्चा हो सकती है और उनकी बीडिंग के बारे में पता लग पाएगा कि इन सभी लोगों ने कितनी बीडिंग Air India को खरीदने के लिए की है।